Hello friends, welcome to We Make Traders. Single candlestick pattern को आज हम समझने की कोशिश करेंगे। आपको मैं बताना चाहूँगा, मैं जो single candlestick पैटर्न या फिर यूँ कहिए जो कैंडलस्टिक पैटर्न जो होता है वो लैंग्वेज होता है एक तरह का, कि हम समझ पाए कि चार्ट के अंदर क्या मूवमेंट चल रहा है। सो, आज यहाँ पे जितने भी single candlestick पैटर्न हैं उनको समझने की हम कोशिश करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है hammer candlestick pattern. So first of all हम बात करेंगे जो हैमर जो कैंडलस्टिक पैटर्न होता है इसका फॉर्मेशन जो है वो क्या है, किस तरह से हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न बनता है। तो चार्ट के अंदर आप देख सकते हैं ये जो कैंडल आपको दिखाई दे रहा है ये हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न है। ओके, इसमें आपको ये इस तरह से बॉडी आपको दिखाई देगा और बॉडी से कम से कम टू एक्स या थ्री एक्स आपको टेल दिखाई देगी और अपर टेल जो है आपको दिखाई दे भी सकती है और नहीं भी दिखाई दे सकती है। अब हैमर जो कैंडलस्टिक पैटर्न जो होता है ये बुलिश पैटर्न होता है। ओके, और अगर ये डाउन ट्रेंड के बाद में, डाउन ट्रेंड के बाद में अगर बॉटम में अगर बनते हुए अगर नजर अगर आता है तो ये बुलिश रिवर्सल का सिग्नल होता है, यानी कि यहाँ से प्राइस अप ट्रेंड के अंदर जा सकता है। ओके, सो ये हुआ हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न। इसके बाद में नेक्स्ट कैंडल के बारे में हम बात करेंगे जो कि है inverted hammer candlestick pattern. Inverted hammer के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे कि इन्वर्टेड हैमर जो होता है वो हैमर के बिल्कुल अपोजिट होता है। ओके, यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे जो टेल जो है अपसाइड की तरफ में दिखाई देगी, टेल जो है अपसाइड की तरफ में दिखाई देगी, या बॉडी देख सकते हैं इस तरह से बॉडी है दिखाई देगी और डाउन की तरफ में छोटा सा आपको यहाँ पे टेल दिखाई दे रहा होगा, दिखाई दे भी सकता है, नहीं भी दिखाई दे सकता है। अपर टेल आपको बॉडी से टू एक्स या थ्री एक्स आपको दिखाई देगा, टू एक्स या थ्री एक्स आपको दिखाई देगा। और इस तरह से अगर ये कैंडलस्टिक पैटर्न डाउन ट्रेंड के बाद में, ओके, डाउन ट्रेंड के बाद में बॉटम में अगर बनते हुए अगर दिखाई अगर देता है तो ये बुलिश रिवर्सल का सिग्नल होता है, यानी कि यहाँ से प्राइस जो है अपसाइड की तरफ में जाना चाहिए। ओके, इन्वर्टेड हैमर के बाद में नेक्स्ट कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे और नेक्स्ट जो पैटर्न है वो है हैंगिंग मैन। हाँ जी, वो है हैंगिंग मैन। अब हैंगिंग मैन को समझने की कोशिश कीजिए।
आप यहाँ पे इसके अंदर बॉडी जो है रेड कलर का आपको यहाँ पे बॉडी आपको दिखाई दे रहा होगा, रेड कलर का बॉडी जो है आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। ओके, बॉडी से कम से कम भी थ्री एक्स या फोर एक्स आपको यहाँ पे टेल जो है दिखाई दे रही होगी। अब इस कैंडल को समझने की कोशिश कीजिए आप कि यहाँ तक लो आया, ओके, तो यहाँ तक लो आया, लेकिन बायर्स ने यहाँ पे लाने के बाद में कैंडल को क्लोज कर दिया है। बट लेकिन ये जो कैंडल जो है ये बियरिश कैंडल पैटर्न होता है। अगर ये आपको अप ट्रेंड के बाद में, ध्यान दीजिएगा, अगर ये कैंडलस्टिक पैटर्न अगर आपको अप ट्रेंड के बाद में अगर रेसिस्टेंस में अगर बनते अगर दिखाई अगर देता है, देखिए आपको बताना चाहूंगा मैं कि कोई भी कैंडल क्यों ना हो, हर कैंडल का चार्ट के अंदर बनती कहाँ पे है ये काफी इंपॉर्टेंट होता है। अब ये बियरिश कैंडलस्टिक पैटर्न है और रेसिस्टेंस में बनते हुए हमें दिखाई दे रही है, तो ये हमें सिग्नल दे रही है कि आने वाला ट्रेंड जो है वो क्या होगा। ओके, सो आप देख सकते हैं कि उसके बाद में बियरिश रिवर्सल का सिग्नल दिया और प्राइस जो है वो डाउन की तरफ में आया है। ओके, सो ये हुआ hanging man candlestick pattern. Hanging man candlestick pattern के बाद में नेक्स्ट कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में हम बात करेंगे जो कि है shooting star candlestick pattern. Shooting star के बारे में आपको बताना चाहूंगा मैं कि इसमें बॉडी जो है आप देख सकते हैं ये शूटिंग स्टार है, बॉडी जो है काफी नॉर्मल बॉडी यहाँ पे दिखाई देती है। ओके, छोटा सा जो है यहाँ पे बॉडी दिखाई देता है। ओके, और लोअर टेल जो है वो, वो भी बिल्कुल छोटा सा यहाँ पे लोअर टेल दिखाई देता है। बट लेकिन अपर टेल की अगर बात अगर करते हैं, ये देखिए अपर टेल की अगर बात अगर करते हैं तो बॉडी से कम से कम फोर एक्स या फाइव एक्स मिनिमम दिखाई देती है। नाम से ही आपको यहाँ पे पता लग रहा है शूटिंग स्टार यानी कि टूटता हुआ तारा। ओके, तो इस तरह से क्या है कि हमें ये कैंडलस्टिक पैटर्न दिखाई देता है। अब जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि चार्ट के अंदर कहाँ पे कैंडल बनता है उसके हिसाब से हम क्या करते हैं, प्रेडिक्शन हम करते हैं। अब क्योंकि ये बियरिश कैंडलस्टिक पैटर्न है, अगर ये कैंडलस्टिक पैटर्न अप ट्रेंड के बाद में अगर रेसिस्टेंस में अगर बनता अगर दिखाई अगर देता है तो ये बियरिश रिवर्सल का सिग्नल होता है, यानी कि यहाँ से प्राइस जो है वो डाउन की तरफ में जाएगा। अब इसके बाद में नेक्स्ट पैटर्न के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। जो नेक्स्ट जो आपके जो पैटर्न जो है वो है spinning top and bottom. Spinning top and bottom, spinning top and bottom को समझने की कोशिश कीजिए। जैसे कि फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं स्पाइनिंग टॉप के बारे में। इनका फॉर्मेशन समझिएगा आप कि छोटा सा जो है ये आपको यहाँ पे बॉडी जो है दिखाई देता है और बॉडी से डाउन की तरफ में और अपसाइड की तरफ में ऑलमोस्ट आपको सेम जो है आपको टेल्स दिखाई देती हैं, टू एक्स या थ्री एक्स जो है आपको टेल्स दिखाई देती हैं। ओके, अब स्पाइनिंग टॉप जो है वो हमेशा अप ट्रेंड के बाद में अगर आपका अपसाइड की तरफ में अगर आपको अगर बनता अगर दिखाई अगर दे तो ही आपको अच्छा आपको यहाँ पे रिवर्सल आपको दे सकता है। ओके, तो समझिएगा अगर अपसाइड के बाद में ग्रीन कलर का स्पाइनिंग टॉप जो है अगर आपको रेसिस्टेंस में अगर बनता अगर दिखाई अगर देता है तो ये आपका बियरिश रिवर्सल का आपका सिग्नल होता है, यानी कि यहाँ से प्राइस जो है डाउन की तरफ में जाएगा। अब इसके बाद में हम बात करते हैं स्पाइनिंग बॉटम के बारे में। अब स्पाइनिंग बॉटम भी जो है वो भी आपको इसी तरह से दिखाई देगा, लेकिन ये आपको बताना चाहूंगा मैं, बॉडी जो है आपको रेड कलर का आपको दिखाई देगा और ये डाउन ट्रेंड के बाद में, डाउन ट्रेंड के बाद में बॉटम के अंदर बनते हुए दिखाई देगा। डाउन ट्रेंड के बाद में बॉटम के अंदर आपको बनते हुए दिखाई देगा और इस तरह से अगर बनते हुए अगर दिखाई अगर देता है, समझिएगा जो बॉडी जो है उससे टू एक्स या थ्री एक्स अपर टेल और लोअर टेल दोनों टेल आपको यहाँ पे नजर आएंगी, जिस तरह से आपको स्पाइनिंग टॉप के अंदर बताया था। सो समझिएगा अगर डाउन ट्रेंड के बाद में बॉटम में अगर बनते हुए अगर नजर अगर आता है तो ये बुलिश रिवर्सल का सिग्नल होता है, यानी कि यहां से प्राइस जो है अप ट्रेंड के अंदर जाएगा। ओके, अब इसके बाद में नेक्स्ट पैटर्न के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं जो कि है high wave candles. High wave candles, waves आप समझ सकते हैं, वेव्स मीन्स लहर। ओके, समंदर की लहरों के बारे में आपको पता ही होगा। तो यहाँ सिंपली आपको इतना ही समझना है, यहाँ वेव का मतलब है जी इसके टेल्स, यहाँ पे आपको काफी लंबी लंबी टेल्स दिखाई देती हैं, यानी कि उस कैंडल के अंदर बाय सेल जो है, ठीक है, वो बहुत ज्यादा हो रही है, तभी जाके क्या है कि लंबी लंबी जो है यहाँ पे टेल्स बनते हुए दिखाई देती हैं। ये हमें इतना ही बताएगा कि यहाँ जो है मार्केट के अंदर अच्छा बाय और अच्छा सेल जो है हो रहा है, यानी कि मार्केट के अंदर अच्छा पैसा आ रहा है। सिंपली आप इसको इतना ही समझिए। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर देखिए टेल्स जो है आपको काफी लंबी लंबी यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। यहाँ भी आप देख सकते हैं कि काफी लंबी लंबी जो है यहाँ पे टेल्स जो है आपको दिखाई दे रही हैं। बॉडी जो है आपको ग्रीन कलर का भी दिखाई दे सकता है और रेड कलर का भी आपको दिखाई दे सकता है। और आपको यहाँ पे समझना होगा कि चार्ट के अंदर ये कैंडल बनती कहाँ पे है, उसके हिसाब से हम क्या करेंगे, इसका प्रेडिक्शन हम करेंगे। ओके, अगर मान लीजिए अगर आपको एक ट्रेंड के दौरान, मान लीजिए एक अप ट्रेंड के दौरान अगर आपको अगर दिखाई अगर देती है, ठीक है, अप ट्रेंड के दौरान अगर दिखाई अगर देती हैं तो आपका कंटिन्यूएशन का सिग्नल भी आपको ये दे सकती है। ओके, सो ग्राफ के हिसाब से हम क्या करेंगे, इसका प्रेडिक्शन करेंगे। अब इसके बाद में नेक्स्ट और लास्ट कैंडल के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। और लास्ट जो कैंडलस्टिक पैटर्न जो आपका जो होता है वो होता है bullish and bearish marubozu candlestick pattern, bullish and bearish marubozu candlestick pattern. इसके अंदर आपको बताना चाहूंगा मैं, अगर आप लोगों ने psychology ऑफ candlestick पैटर्न का अगर वीडियो अगर देखा होगा तो उसके अंदर समझाया गया है, रिपीट कर देता हूं। बुलिश और बियरिश मारूबाजू को समझिएगा। ये मान लीजिए बियरिश मारूबाजू है, इसके अंदर क्या है कि आपको टेल्स जो है वो नहीं दिखाई देती हैं, टेल्स जो है वो नहीं दिखाई देती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं अपर टेल या लोअर टेल जो है इसके अंदर नहीं दिखाई दे रही है। अब क्योंकि ये बियरिश मारूबाजी है इसलिए इसके अंदर जो बॉडी जो है आपको रेड कलर का दिखाई देगा, बॉडी जो है वो रेड कलर का दिखाई देगा। अब इसके बाद में अगर बुलिश मारूबाजू की हम बात अगर करते हैं सो आप देख सकते हैं ये ओपन प्राइस हुआ, ये क्लोज प्राइस हुआ, ना ही लोअर टेल है और ना ही अपर टेल है। ओके, सो आप कह सकते हैं कि ये आपका बुलिश मारूबाजू कैंडलस्टिक पैटर्न होता है। ओके, सो ये जो है दोस्तों आपके कुछ बेसिक कैंडलस्टिक पैटर्न है, जो आपके इंपॉर्टेंट जो कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं वो इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक पैटर्न मैंने आपको यहाँ पे समझाए एंड आई होप कि ये आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। लेकिन फिर भी अगर किसी का अगर कोई क्वेश्चन अगर होता है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर आप पूछ सकते हैं, आपके हर क्वेश्चन का आंसर किया जाएगा। Thank you very much.